हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल karmath Classes पर। दोस्तों कैसे हो आप सब? आशा करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों बहुत दिनों से बहुत सारे जो विद्यार्थी है वो इंतज़ार कर रहे थे कि सर हमारा एग्ज़ाम फॉर्म है वो कब से स्टार्ट होगा। तो दोस्तों फाइनली जो shekhwati University है उसने नोटिस जारी कर दिया है। टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, हम सारी बातें इस वीडियो में करने वाले हैं कि आपका एग्ज़ाम फॉर्म कब से स्टार्ट हो रहे हैं, एग्ज़ाम कब लगेगी, ठीक है, एग्ज़ाम फॉर्म भरते समय कौन-कौन से डॉक्यूमेंटों की आवश्यकता पड़ती है और इस बार एग्ज़ाम पैटर्न 50% रहेगा या नहीं, और आप हमसे किस प्रकार से हेल्प मांग सकते हैं, ठीक है, इन सभी बातों पर बात करेंगे। उससे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को देख रहे हैं, चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा आपको कि जो 21 तारीख है यानी कि कल एक नोटिस आएगा, उसमें सारी चीज़ें मेंशन होगी यूनिवर्सिटी की ओर से, कौन-कौन सी गाइडलाइन उनको आपको फॉलो करना है, फीस आपकी कितनी रहने वाली है, तो कल वीडियो बनाकर आपको सारी बातें बता देंगे। और एग्ज़ाम फॉर्म आपके 22 तारीख से स्टार्ट हो रहे हैं यानी कि 22 दिसंबर से। उसके बाद में आपकी जो एग्ज़ाम है वो कब लगेगी, तो पहले के शेड्यूल के अनुसार आपकी एग्ज़ाम है वो फरवरी लास्ट में लगनी थी, लेकिन अब उस डेट को बढ़ाकर दोस्तों मार्च लास्ट या अप्रैल के जो फर्स्ट वीक है उसमें आपके एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाली है। ये आपको विशेषकर ध्यान रखना है। और अब की बार जो 50% का कोई भी दोस्तों सवाल उठता ही नहीं है, क्योंकि अब की बार ऐसा कोई मजबूत कारण नहीं है कि आपका एग्ज़ाम पैटर्न है वो 50% कर दिया जाए। तो आपको अब की बार 100% एग्ज़ाम पैटर्न के हिसाब से ही तैयारी करनी है। और किस प्रकार से तैयारी करनी है तो उसके लिए हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए बनाएंगे और यूट्यूब पर डालेंगे, तो उससे आपकी बहुत सारी जो हेल्प है वो हो सकेगी। और दोस्तों आपको कौन-कौन से जो डॉक्यूमेंट है उनकी आवश्यकता पड़ने वाली है फॉर्म भरते समय, तो उसके लिए जो बेसिक डॉक्यूमेंट है दोस्तों मैं बता देता हूँ, बाकी के जो डॉक्यूमेंट है वो कल वीडियो में बता दिए जाएंगे। आधार कार्ड होना चाहिए, पासपोर्ट साइज फ़ोटो होना चाहिए और लास्ट ईयर की मार्कशीट, ये बेसिक डॉक्यूमेंट है दोस्तों, ठीक है। और आपको किसी भी प्रकार की कोई हेल्प की आवश्यकता है, कुछ पूछना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स आपके लिए है, और उसके बाद में आप डायरेक्ट कॉल कर सकते हो, व्हाट्सअप कर सकते हो, टेलीग्राम कर सकते हो। आपका भाई आपके लिए हमेशा जो कोशिश करता रहता है हेल्प करने की किसी भी प्रकार से, ठीक है। और आपको थोड़ा टाइमिंग का ख्याल रखना है दोस्तों। आपको सुबह 8 बजे से और 12 बजे के बीच में ही कॉल, व्हाट्सएप, टेलीग्राम कुछ भी कर सकते हो, तो आपको क्विकली रिप्लाई मिल जाएगा। अन्यथा दोस्तों आप बाद में करोगे तो क्या होता है, मेरा अदर वर्क है उनमें मैं बिजी रहता हूँ, तो आपके जो क्वेश्चंस है उनका रिप्लाई नहीं दे पाऊँगा, तो आपको नेक्स्ट डे उस क्वेश्चंस का आंसर मिल पाएगा। और आपको किसी प्रकार का कोई डाउट है तो पूछ सकते हो, कमेंट कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। फिर कल वीडियो आएगा जो नोटिस का आएगा, उसमें कौन-कौन सी जो गाइडलाइन उनको फॉलो करना है, किस प्रकार से एग्ज़ाम फॉर्म भरना है, ठीक है।
और एग्ज़ाम फॉर्म भरने के बाद क्या-क्या करना होता है वो सारी डिटेल हम कल वीडियो में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही काफ़ी, मिलते हैं फिर अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।